सो मूवी की शुरुआत में हम मिलिंडा और सैली नाम की दो लड़कियों को देखते हैं जो न्यूयॉर्क के किसी गैस स्टेशन में ओवरनाइट जॉब करती हैं। मिलिंडा एक एवरेज से दिखने वाली बहुत ही अनअट्रैक्टिव सी लड़की है और शायद इसलिए उसका कोई दोस्त भी नहीं है। वो लाइफ में इतनी अकेली थी कि वो अपने अकेलेपन को दूर करने के लिए अजनबियों से बात करने की कोशिश किया करती और जब वो लोग उसे नापसंद करते तो वो बहुत उदास हो जाती। वहीं पर हम दूसरी लड़की शीला को देखते हैं जो बहुत ही खूबसूरत और एटीट्यूड वाली लड़की थी। वो हमेशा ही मिलिंडा को परेशान करती और उसके सीधेपन का फायदा उठाकर उससे अजीब अजीब से काम करवाया करती। जिसके बाद आगे हम बिली नाम के एक आदमी को देखते हैं जो पार्किंग एरिया में अपनी कार पार्क करता है, जो असल में उसकी थी ही नहीं। वो कार उसने चोरी की है। उसके पास एक छोटी गन भी होती है जिसे छिपाकर वो स्टोर की ओर जाने लगता है। लेकिन इसके पहले कि वो कुछ धमकी या कोई हरकत कर पाता, तभी वहां पर लियो नाम का एक पुलिस ऑफिसर आ जाता है, जिसे देखकर वो स्टोर में छिप जाता है। लियो अक्सर वहां पर आता रहता है, जिससे मिलिंडा वन साइड लव भी करती थी और जब वो वहां पर आता तो चुपके से उसके फोटोज और वीडियोस लिया करती थी। आज भी जब लियो शीला से बात कर रहा होता है, मिलिंडा कोने में खड़ी चुपके से लियो की फोटोज ले रही होती है, लेकिन तभी शीला की नजर उस पर पड़ती है तो वो उससे पूछती है कि तुम वहां पर क्या कर रही हो। मिलिंडा बहुत घबरा जाती है और उसका फोन उसके हाथ से छूट जाता है, जिसकी वजह से उसके फोन की स्क्रीन भी टूट जाती है। तो अब शीला और लियो उसके पास जाते हैं और उसे उसका फोन दिखाने को कहते हैं। इसी बीच लियो को एक मैसेज आता है और वो वहां से चला जाता है, लेकिन शीला मेलिंडा का फोन छीन लेती है और देखती है कि उसमें लियो की कई सारी फोटोज और वीडियोस पड़ी हुई हैं। तो अब शीला उसे टीज करने के लिए वो सारी फोटोज और वीडियोस को डिलीट कर देती है। शीला के इस बर्ताव से मेलिंडा को बहुत बुरा लगता है और वो अपना फोन लेकर बाहर स्मोक करने के लिए चली जाती है। कुछ देर बाद जब मेलिंडा वापस स्टोर में आती है तो देखती है कि एक सामान्य सा दिखने वाला आदमी बिली शीला के ऊपर गन पॉइंट किए हुए है और शीला को दराज में रखे सारे पैसे उसे देने के लिए धमकी दे रहा था। शीला उससे कहती है कि एक छोटा सा गैस स्टेशन है, यहाँ पर तुम्हें ज्यादा पैसे नहीं मिलेंगे, लेकिन बिली उसकी बात नहीं सुनता और उस पर गोली चला देता है, जिसके डर से शीला उसके बैग में सारे पैसे डालने लगती है। इसी बीच मिलिंडा बिली से पूछती है कि तुम इन पैसों का क्या करोगे। बिली उसे बताता है कि मैंने कुछ बाइकर्स से पैसे लिए थे जो अब वो मेरी जान के पीछे पड़े हुए हैं, तो मैं ये पैसे उन बाइकर्स को दूंगा और अपनी जान छुड़ाऊंगा। और फिर यहाँ हमें देखने को मिलता है कि मिलिंडा चेहरे से जितनी भोली भाली लगती है वो अंदर से उतनी ही सनकी है, क्योंकि वो खुद बिली को बताती है कि इस स्टोर में एक सेफ भी है जहाँ पर बहुत सारे पैसे हैं जो मैं तुम्हें देना चाहती हूँ, अगर तुम मेरी एक शर्त मान लो तो। बिली बिना शर्त सुने उसकी बात मान लेता है और फिर मिलिंडा भी पैसे लेने के लिए अंदर चली जाती है। इसी बीच कुछ कस्टमर वहां पर आ जाते हैं तो बिली शीला से कहता है कि अगर तुमने अपना मुंह खोला तो मैं सबको जान से मार दूंगा, और इतना कहकर वो दूर जाकर छिप जाता है। लेकिन जब कस्टमर अपनी बिलिंग करा रहे होते हैं तो शीला बिल में लिखकर उनसे हेल्प मांगने की कोशिश करती है, लेकिन इसके पहले कस्टमर कुछ समझ पाते पैसों से भरा बैग लेकर मिलिंडा वहां पर आ जाती है और उन्हें वहां से जाने के लिए कहती है। जिसके बाद बिली उनके पास आता है और मिलिंडा से बैग मांगता है, लेकिन मिलिंडा उसे बैग देने से इनकार कर देती है और कहती है कि मैं तुम्हारे साथ चलना चाहती हूँ और अगर तुम वादा करते हो मुझे अपने साथ ले जाने का तो मैं ये तुम्हें बैग दे दूंगी। लेकिन बिली उससे कहता है कि चुपचाप बैग मुझे दे दो वरना मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। मिलिंडा उससे कहती है कि मुझे तुम्हारे साथ जाना है इसलिए मैंने तुम्हारी हेल्प की।
दरअसल मिलिंडा ये सब अपने अकेलेपन की वजह से कर रही थी ताकि वो बिली की मदद करे और बिली उसे यूजफुल समझकर अपने साथ ले जाए। लेकिन तभी बिली उसे धक्का मारकर उस बैग को छीन लेता है और वहां से जाने लगता है। तभी सैली उससे कहती है कि तुम बड़े कमजोर हो, लड़कियों को गन पॉइंट पर डराते और बहादुर बन रहे हो। शीला की इन बातों से बिल्ली का ईगो हर्ट हो जाता है और वो उसे काउंटर से खींचकर नीचे गिरा देता है, जिसके बाद वो मिलिंडा से कहता है कि वो जाकर बाथरूम में खुद को लॉक कर ले और खुद शीला को लेकर अंदर चला जाता है और उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है। अब क्योंकि मिलिंडा बिली के साथ जाना चाहती थी इसलिए वो उसकी हर बात मान रही थी, लेकिन जब वो कुछ देर बाद बाथरूम से बाहर आती है तो देखती है कि बिली शीला के साथ जबरदस्ती कर रहा है, इसलिए वो गर्म कॉफी लाकर बिली के चेहरे पर डाल देती है, जिस वजह से बिली के हाथ से गोली चल जाती है और शीला की मौके पर ही मौत हो जाती है। वहीं पर बिली जब दर्द से चीख रहा होता है तभी मिलिंडा को मौका मिलता है और वो उसे सिलेंडर मारकर बेहोश कर देती है, जिसके बाद हमें कुछ देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहां पर मिलिंडा ने बिली को एक चेयर से बुरी तरह बांध रखा था और उस जगह को भी इस तरह साफ कर दिया जैसे वहां पर कुछ हुआ ही ना हो। तो अब जब बिली को होश आता है तो मिलिंडा उसके सामने बैठ जाती है और उससे पूछती है कि तुम मुझे अपने साथ क्यों नहीं ले जाना चाहती। बिली उसे कहता है कि बाइकर्स गैंग मुझे मारना चाहती है और जब वो तुम्हें मेरे साथ देखेंगे तो वो तुम्हारे साथ भी गलत कर सकते हैं और शायद तुम्हें मार भी दें। बिली उससे ये भी कहता है कि अगर तुम मुझे छोड़ दो तो ये सारा इल्जाम मैं अपने सर ले लूंगा और तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। लेकिन मिलिंडा को इस सब की कोई परवाह नहीं थी, वो बस उसके साथ जाना चाहती थी। वेल, इन दोनों के बीच हुई बातों से हमें पता चलता है कि मिलिंडा कोई नॉर्मल लड़की नहीं थी, बल्कि वो एक मनोरोगी है जिसे खुद ही नहीं पता कि वो अगले पल क्या करेगी। और इस बात की पुष्टि हमें तब हो जाती है जब मिलिंडा बाहर से एक बोतल पानी और कुछ उत्तेजनावर्धक गोलियां लाकर बिली को खिला देती है और फिर उसकी आंख और मुंह में भी टेप लगाकर उन्हें बंद कर देती है। कुछ देर बाद जब बिली उत्तेजित हो जाता है तब मिलिंडा उसकी पैंट खोलती है और बिली के ऊपर आकर बैठ जाती है। दरअसल मिलिंडा एक तरह से बिली का रेप कर रही थी, लेकिन तभी बिली अपने पैरों को खोलने में कामयाब हो जाता है और उसे नीचे गिरा देता है। लेकिन अब भी उसकी आंखों में टेप लगा हुआ था, इस वजह से वो एक अलमारी से टकरा जाता है और वापस से बेहोश हो जाता है। जिसके बाद मिलिंडा गन और पैसों से भरा बैग लेकर बाहर आ जाती है, जहां उसे बहुत रिग्रेट हो रहा होता है शीला की मौत का, इसलिए वो खुद को भी शूट करने की कोशिश करती है, लेकिन वो खुद को मार पाती तभी शीला का बॉयफ्रेंड पेरी वहां पर आ जाता है और उससे पूछता है कि शीला कहाँ पर है, मैं उसे बहुत देर से फोन लगाने की कोशिश कर रहा हूँ। तभी मिलिंडा रोती हुई उससे झूठ बोलती है कि वो यहाँ पर नहीं है, वो किसी के साथ भाग गई। ये सुनकर पेरी बहुत परेशान हो जाता है और फिर से शीला को कॉल करता है। तभी वो देखता है कि उसका फोन नीचे फर्श पर पड़ा हुआ है। फोन दिखाकर वो मिलिंडा से कहता है कि तुम झूठ बोल रही हो, क्योंकि शीला अपने फोन के बिना पांच मिनट भी नहीं रह सकती। तो मिलिंडा उसे समझाती है कि तुम मेरा यकीन करो, वो यहाँ पर नहीं है, वो किसी के साथ भाग गई। पेरी को मिलिंडा की बातों पर यकीन हो जाता है और वो शीला को ढूंढने के लिए बाहर निकल जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि मिलिंडा स्टोर के पीछे की तरफ जाती है और जमीन को चेक करती है ताकि वो बिली और शीला को वहां पर दफना सके। और जब वो उन्हें लेने वापस स्टोर आती है तो वहां पर बहुत सारे बाइकर्स आ जाते हैं। मिलिंडा उनसे कहती है कि आज स्टोर बंद है और मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकती।
जिस पर बाइकर उससे कहते हैं कि स्टोर तो 24 घंटे खुला रहता है, तो आज ये बंद क्यों है। तभी एक माइकल नाम का एक बाइकर उनसे कहता है कि यहाँ जरूर कुछ हुआ है और वो जबरदस्ती स्टोर में घुसने की कोशिश करता है। मेलिंडा बहुत घबराई हुई होती है और उन्हें रोकने की कोशिश करती है, लेकिन जब सिचुएशन हाथ से निकल जाती है तो वो गन बाहर निकाल कर उन्हें जाने को कहती है। बाइकर्स भी वहां पर कोई सीन क्रिएट नहीं करना चाहते थे, इसलिए चुपचाप वहां से चले जाते हैं क्योंकि उस जगह पर चारों तरफ कैमरे लगे हुए थे। वेल, कैमरे से मेलिंडा को याद आता है कि उसकी और बिल्ली के बीच हुई सारी घटना भी रिकॉर्ड हो गई होगी, इसलिए वो तुरंत स्टोर के अंदर रिकॉर्डिंग डिलीट करने के लिए चली जाती है, लेकिन कर नहीं पाती। तो अब वो सोचती है कि क्यों ना इस जगह को पूरी तरह जला दिया जाए, जब सब कुछ जलकर राख हो जाएगा तो ना सबूत होगा और ना ही मैं पकड़ी जाऊंगी। तो अब वो दो टैंक लाकर उनमें पेट्रोल भर लेती है और फिर अंदर जाकर पूरे स्टोर में पेट्रोल छिड़कने लगती है। लेकिन इसके पहले कि वो सब कुछ जला पाती है, ऑफिसर लियो वहां पर आ जाता है। दरअसल वो उस कार को ढूंढ लेता है जिसे बिली ने चुराया था और वो बिली को ही ढूंढ रहा है। लियो मेलिंडा से रिकॉर्डिंग दिखाने के लिए कहता है, जिससे मेलिंडा बहुत घबरा जाती है और कहती है कि उसका एक्सेस मेरे पास नहीं है। तो अब वो उससे कहता है कि मैं इस जगह को चेक करना चाहता हूँ। मेलिंडा बहुत डर जाती है क्योंकि अगर लियो ने शीला और बिली को देख लिया तो वो फंस जाएगी। लेकिन लियो के चेक करने के बाद उस जगह पर उसे कुछ नहीं मिलता और फिर वो वहां से बाहर चला जाता है। लेकिन मेलिंडा बहुत हैरान थी। वो गन लेकर कमरे के अंदर जाती है और देखती है कि बिली वहां से गायब है। तो अब वो जल्दी से बाहर आती है और पूरे स्टोर को पेट्रोल से भिगा देती है। लेकिन तभी बिली वहां पर आ जाता है और पूरे स्टोर का पावर ऑफ कर देता है। मेलिंडा जल्दी से अपनी गन निकालती है, लेकिन वो गन पेट्रोल से पूरी तरह गीली हो चुकी थी। तो अब वो लाइटर निकालकर उससे उसे डराने की कोशिश करती है, लेकिन जब इससे भी काम नहीं बनता तो मेलिंडा वहां से भागने के लिए स्टोर का डोर ओपन करती है, लेकिन सिक्योरिटी लॉक की वजह से वो जगह पूरी तरह से लॉक हो चुकी थी। तो अब बिली उसके सामने आता है और उससे कहता है कि ये तुम्हारा लास्ट चांस है, मुझे बैग दे दो और ये घटिया मजाक बंद करो। लेकिन मेलिंडा उसे बैग देने से इनकार कर देती है और कहती है कि अगर तुमने एक भी कदम और आगे बढ़ाया तो मैं इस जगह को जला दूंगी। वेल, इसी बीच शीला का बॉयफ्रेंड पेरी वहां पर आ जाता है, जो वापस से शीला को ढूंढने आया था, जिसे देखकर बिली वहां से भाग जाता है। पेरी मेलिंडा से डोर ओपन करने को कहता है और उससे पूछता है कि यहाँ पर क्या हुआ, लेकिन मेलिंडा उसे कुछ बता पाती तभी बिली पीछे से आकर उसका गला पकड़ लेता है और फिर उन दोनों के बीच लड़ाई हो जाती है। बिली किसी तरह पेरी को जमीन पर नीचे गिरा देता है और फिर एक गैस पाइप को उसके मुंह में डालकर उसके अंदर गैस भर देता है, जिससे पेरी की मौके पर ही मौत हो जाती है। तो ये सब देख मेलिंडा पीछे के रास्ते से भागने की कोशिश करती है, लेकिन बिल्ली ने पहले से ही वो रास्ता ब्लॉक कर दिया था, जिसके बाद मेलिंडा जल्दी से काउंटर पर आती है और ऑफिसर लियो को कॉल करती है। मेलिंडा उसे जल्दी से गैस स्टेशन आने को कहती है। इस बीच बिली गाड़ी को गेट से टकरा देता है और गेट को तोड़ देता है। तो अब जैसे ही बिली अंदर आता है, मेलिंडा उससे कहती है कि पैसे काउंटर पर है, उसे ले लो और यहाँ से चले जाओ। लेकिन बिली अब उसे मारना चाहता था क्योंकि मेलिंडा ने उसे ड्रग दिया और फिर उसका रेप करने की कोशिश की। तो अब जैसे ही बिली मेलिंडा को गन से फायर करता है, गन से निकली चिंगारी से पूरे स्टोर में आग लग जाती है और बिली भी इसमें पूरी तरह से जल जाता है। मेलिंडा वहां से भागने की कोशिश करती है जिसमें उसके पैर भी जल जाते हैं, पर वो किसी तरह अपने आप को आग से बचा ही लेती है और स्टोर से बाहर आ जाती है। कुछ देर वहां पर लियो आ जाता है और उसे रेस्क्यू कर लेता है और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।